Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में आप देखेंगे Arzoo Kazmi जी और Sajid Tarar साहब को, जो कि बात करेंगे हमारे प्यारे देश भारत पे। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
एक आर्टिकल पढ़ रहा था गांधी साहब, महात्मा गांधी साहब। महात्मा गांधी साहब उन्हीं लॉ स्कूलों से पढ़े थे जहां से हमारे नेहरू साहब और कायदे आजम साहब पढ़े थे, जहां से हमारे सारे बड़े बड़े लीडर पढ़ के आए। उन्होंने उनके कपड़े उतारने की रीजन क्या थी? बल्कि जो मैंने वो जो आर्टिकल पढ़ रहा था उसके अंदर खास कर ये लिखा गया था, गांधी साहब जब जॉर्ज फिफ्थ को मिलने के लिए इंग्लैंड गए थे तो वहां प्रेस ने उनका किस तरह मजाक उड़ाया था कि ये धोती में ये बंदा किस तरह आया है और ये जॉर्ज फिफ्थ के सामने पेश हुआ है। ब्रिटिश ने माइंड किया था कि ये नंगा आदमी किस तरह ब्रिटिश बाहर के सामने पेश हुआ है। जब बाहर निकले उसको मिलके तो सबसे पहला क्वेश्चन यही किया गया था कि how would you feel about it going in this dress in front of the George the fifth. उन्होंने कहा था उसको जर्नलिस्ट को, उसने कहा मेरे और तुम्हारे हिस्से के कपड़े तुम्हारे बादशाह ने पहने हुए थे। तो दर हकीकत देखें, उसी तरह इंग्लिश बोलने की सलाहियत गांधी साहब के पास भी थी जिस तरह की हमारे मोहम्मद अली जिन्ना साहब के पास थी। जिस तरह नेहरू साहब रॉयल्टी के साथ पैदा हुए थे, जिस तरह वो इंग्लिश बोलते थे पटर पटर, इस तरह गांधी साहब के पास भी सलाहियत थी, वो भी एक वकील थे। लेकिन उन्होंने कपड़े उतार दिए अपने। वो कहते थे कि मैं गरीब, वो एक मैं बल्कि वो किसी वक्त आपको पूरा बताऊंगा वो जो वाकया था तमिलनाडु में के अंदर, वो ट्रेन में थे जहां उन्होंने गरीब लोगों को देखा था और उन्होंने कपड़े अपने उतारने की माइंड बना लिया था। तो उसके बाद मैं मेरे लिए Mahatma Gandhi is institution, is an institute मेरा ख्याल एक ऐसा लीडर जो कि जिसने कह दिया था कि मैं pakistan में अपनी जिंदगी गुजारूंगा, जिसको मारा गया मुसलमानों की मोहब्बत की वजह से, सिर्फ एक ही वजह थी कि वो मुसलमानों के लिए, वो भारत के अंदर हर जो भारतीय शहरी था उसके लिए उनके लिए दर्द दिल रखते थे। बल्कि आज भी मैं आपको ये बात बताना चाहूंगा, खासकर आरज़ू, सिर्फ महात्मा गांधी नहीं, आज भी उनके कई लीडरान हैं जो अपने अपने लिबास में रहते हैं एक, और दूसरी बात ये मैं कहूंगा कि जहां भी स्पीच देते हैं अपनी जबान के अंदर स्पीच देते हैं। गांधी साहब को किसी ने, जब मैं उसी का दोबारा बात करना चाहूंगा कि जब इंग्लैंड गए वो, तो किसी ने उनसे पूछा कि आप ये कपड़े क्यों पहनते हो? उन्होंने कहा मैं भारत में रहता हूँ, भारत के कपड़े पहनता हूँ। जब गोरे आते हैं भारत में वो भारतीयों के कपड़े तो नहीं पहनते, तो मैं इंग्लैंड में आके ब्रिटिशों के कपड़े क्यों पहनूं? लेकिन ये सोच की बात है।
सोच की बात है, काश हमारे अंदर ये सोचें आए। आज बल्कि चैलेंज के साथ है, कभी कोई आपका लौंडा लपाड़ा जो जितने पटर पटर ये इस वक्त कहते हैं सियासत नहीं जिहाद है, ये गूगल करके देखें कि भारत के वजीर आजम कहाँ रहते हैं इस वक्त, सारे जो माजी के पुराने उनके वजीर आजम थे, गूगल करके देखें।
सर आपने वो क्लिप देखा है? वो सर आपने क्लिप देखा है वो जो शाहिद आफरीदी के बारे में आजकल चल रहा है, जो वकार यूनुस कह रहे हैं कि वो भारत में गए थे और वहां के एक सीनियर मिनिस्टर जब मिलने के लिए आए तो उन्होंने कहा मैं अभी इतने जोर से हाथ इनका प्रेस करूंगा कि फिर इन्हें पता लगेगा। इस किस्म का एक चल रहा है जिसे सुनकर यकीनन अफसोस होता है कि किस जहन के लोग।
नहीं, वो नहीं नहीं, आरजू उस शहर की बात कर रहे हैं। मुझे दुख हुआ है, अगले दिन कहते हैं ये अगले दिन इन्होंने वो एक भारतीय खिलाड़ी के ऊपर इल्जाम लगाया किसी ने कि ये बॉल को टैपर कर रहे हैं। इतनी नफरत है आपकी उनके खिलाफ, इतनी नफरत। आपके वो अर्जमाम क्या है जो आपके वो पिछले उनका, हाँ, उनका वो भारतीय खिलाड़ियों के साथ उनकी इतनी नफरत, लेकिन वो करें क्या फिर भी आपके तो आप सिस्टम आपका ऐसा है क्रिएट कर दिया गया कि आपने हिंदुओं के साथ और हिंदुस्तान के साथ नफरत करनी ही करनी है, रिगार्डलेस वो कुछ भी करें, आपने नफरत उनके साथ करनी करनी।
जी, इंजमाम।
उधर भी हालत यही है, मैं कई दफा सोचता हूँ उधर से भी मुझे बस सारा दिन मैं कई दफा पढ़ता हूँ चीजें तो नफरत, लेकिन इस नफरत से कुछ निकलेगा? मेरा ये क्वेश्चन है इन सब लोगों से, कुछ निकलेगा? कुछ निकला है 76 सालों में? क्या नहीं, सिवाय 4 जंगों के कुछ निकला है? नुकसान होता है ना जंग के अंदर, कुछ लोग मारे जाते हैं, कोई आपकी इकानमी खराब हो जाती है, कुछ जंगी कैदी बन जाते हैं, एक ड्रामा होता है, नुकसान ही नुकसान है, जंगों में फायदा कोई नहीं।
बिल्कुल।
और दूसरा, माओ ने कभी सोचा है कि जिन माओ के बच्चे मारे जाते हैं, जिन माओ जिन जिन बीवियों के हस्बैंड मारे जाते हैं, जिन बच्चों के बाप मारे जाते हैं, और आप मजे लेते हैं, ये मजा ही लेना है ना, नफरत, एक दूसरे का नफरत का इजहार करना, और वो भी रिलीजन बेसिस पे, उसको कहना यार ये हिंदू है, ये सिख है, ये फला है, ये फला।
बिल्कुल।
क्या इसमें से कभी मैंने इसमें से कुछ निकलते आरजू नहीं देखा। दुनिया का हर इंसान अच्छा पैदा हुआ है, अगर आप उसकी रिस्पेक्ट करें तो आपको रिस्पेक्ट बैक देता है। मेरी नजर, मैंने मेरा जाती एक्सपीरियंस, मैंने अमेरिका देखिए, मेरा माइंडसेट भी यहाँ आके तब्दील हुआ है।
बिल्कुल ऐसा ही।
मैं pakistan में होता तो शायद मैं भी उतनी ही नफरत करता जितने इस वक्त।
सर मैं pakistan में हमेशा रही हूँ, लेकिन मेरे पेरेंट्स ने कभी या मेरे टीचर्स ने कभी मुझे नहीं सिखाया कि नफरत करनी है या किसी भी रिलीजन से या किसी भी कंट्री से।
नहीं यार, टीचर नहीं, उसमें दो वजूहात हैं उसकी वजह से। आप एक तो आपके जो आबाओ अजदाद थे कोई पढ़े लिखे होंगे लाजमी, अंडरस्टूड है। आपने अपने वालिद साहब का मुझे बताया था, is an educated person. फिर आप बड़े शहरों में रही हैं, कराची में ओपन माइंडेड लोग हैं, लोग ज्यादातर तालीम एक सबसे बड़ा फैक्टर है जो आपको बताता है कि नफरत किस हद तक करनी है, मोहब्बत करनी है किसी से तो किस तरह करनी है। ये आपकी तालीम आपको बताती है कि जज्बों को नफरत भी करनी है तो एक लिमिट में, किसी के मुंह पे किसी की बदतमीजी नहीं करनी। जो एक तालीम याफ्ता बंदा नहीं होता वो मुंह पे ही फेंकता है, वो उसके किसी फीलिंग, उसके अपनी कोई फीलिंग्स नहीं होती।
क्योंकि मैं सोच नहीं सकता, तसव्वुर ही नहीं कर सकता कि किसी की दिल आजारी करूं और वो भी उसके मुंह के ऊपर करूं, कि उसके मुंह पे।
बिल्कुल। और शायद सर एक वजह यह भी है कि मैं जिस स्कूल में पढ़ी हूँ वहाँ पे हर रिलीजन के स्टूडेंट्स थे और मैं उन्हीं के साथ बड़ी हुई हूँ, छोटी सी क्लास से लेके और मैट्रिक तक मैं वहीं रही हूँ, तो शायद वो 10-12 साल जो मैंने उनके साथ गुजारे, तो इस वजह से भी मेरे अंदर ऐसी कोई चीज़ नहीं है।
दूसरा, मैं समझता हूँ pakistan के अंदर नफरत की एक सबसे बड़ी वजह यह है, मैंने जो देखा है, क्योंकि माइनॉरिटीज आपने वहां से सारी भगा दी, वो भाग गए डर के बेचारे, भाग गए सारे, तो आपको पता ही नहीं कि दूसरे रिलीजन के साथ हार्मनी के साथ किस तरह रहना है। आपको ये बता ही नहीं सका कि religion is your personal matter, it has nothing to do with your priorities, nothing to do with it.
बिल्कुल।
मैं आपको बता रहा हूं ना कि मेरे तो दोस्त सारे सिख और हिंदू हैं, क्रिश्चियन हैं, आपके अहमदी यहाँ मेरे कई दोस्त हैं। मैं तो आज तक इस चीज को किसी को ये बैरियर रखा ही नहीं है कि इस बेस पे मैंने किसी इंसान को जज करना है।
होना भी नहीं चाहिए सर, बिल्कुल।
होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि मैं और यही मैं प्रीच करने की कोशिश भी मुसलसल यही कर रहा हूँ।
हाँ।
कई लोग कहते हैं यार कि आप भैंस के आगे बीन बजा रहे हो, चले क्या फर्क पड़ता है, किसी ना किसी ने तो करना ही होता है ना, वरना तो फिर सारी सोसाइटी ऐसी हो जाए। अगर मारने थप्पड़ों से गालियों से अगर चलता होता काम तो फिर ये पहले देखे ना, किसी ने एक अच्छी एक चीज चलाई थी, अमन की आशा थी, वो खत्म हो गई, बंद हो गई आगे पीछे, लेकिन किसी ना किसी ने वो टार्च लेके आगे चलते रहना है, किसी ना किसी ने, किसी ने।
बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन सर एससीओ की मीटिंग को क्या कहेंगे आप, जिसको डॉक्टर जयशंकर जो है वो लीड कर रहे हैं?
देखिए डॉक्टर जयशंकर साहब ना सिर्फ एससीओ जा रहे हैं, कतर भी जा रहे हैं, और वो आपने देखा होगा कि मुसलसल इस वक्त मैं समझता हूं कि भारत की गुडविल जो है उसको अगली स्टेज पर लेके जाने का सारा का सारा सेहरा जो है वो डॉक्टर जयशंकर के जाता है। Doctor Jaishankar is a statesman, not only a statesman, जिसने डिप्लोमेसी में जो कुछ उन्होंने सीखा, फिर जो मेरा उनके साथ, मैंने उनकी स्पीचेस सुनता रहता हूं उनके बाद, फिर मैंने उनकी किताबें पढ़ी हैं, तो he is a statesman. और मैं समझता हूं कि Bharat is lucky in this regard कि उन्हें लीडरशिप और अच्छी मिली और उस लीडरशिप ने अच्छी टीम बनाई। देखिए ना, लीडर के अंदर कई सलाहियतें होती हैं, टीम बिल्डिंग, फिर लोगों की बातें सुनना, लेकिन कौमी मुफाद में फैसले करना। हमें अफसोस है कि हमें अच्छी टीम मिलती नहीं है। हमें अफसोस के साथ मैं कहूंगा कि बहुत दुख के साथ कहूंगा, हमें आज तक लीड कर ही नहीं सका, क्योंकि हमारे लोग नेशनलिस्ट नहीं है, हमारे लोग नेशनलिस्ट नहीं। आपके जब तक आप देख लें, आपकी रूलिंग एलीट सारी की सारी बाहर से जाती है, आपकी सारी की सारी लीडरशिप जो है वो लंदन बेस है। आपका हर रिटायर होने वाला अफसर फौरन भाग के लंदन चला जाता है, क्योंकि उसके बच्चे पहले ही वहां बैठे होते हैं। मैंने आपको मैंने एलानिया कह देता हूं कि आज आप डुअल सिटीजनशिप के ऊपर पाबंदी लगा दें, आज आप अपने सरकारी मुलाजमों के और सियासतदानों के बाहर जाने पर पाबंदी लगा दें, 90% इश्यूज आपके ठीक हो जाए।
बिल्कुल। बिल्कुल ऐसा ही है और होना भी यही चाहिए।
आज आप पाबंदी लगा दें कि जो की पोजीशंस हैं pakistan के अंदर, जिनमें इंक्लूडिंग आपके वजीर हैं, आपके ब्यूरोक्रेट हैं, ये फॉरेन कंट्रीज के अंदर अपने अकाउंट नहीं रख सकते और ये मुल्क से बाहर नहीं जा सकते। I guarantee you 90% problem आपके साथ हो जाए। इस वक्त आपके सिटिंग कई जजेस ऐसे हैं, सिटिंग जजेस हायर से हायर और लोअर से लोअर कोर्ट के अंदर, उनके बच्चे फॉरेन सिटीजन, उनके बच्चे बाहर बैठे हैं, तो वो किस तरह मुखलस होंगे आपके साथ? वो पाकिस्तानी मसाइल को किस तरह समझ पाएंगे जब उनकी आंखें, वो तो घंटे गिर रहे हैं अभी, किसी तरीके से यहां से निकलें तो रिटायर होकर जाएं, टोरंटो में जाके बैठ के काफी पिया करें।
हाँ, वो ये इंतजार करते हैं।
तो यही आपकी तबाही का सबसे बड़ा जो है सीक्रेट यही है कि आपका जो भी वजीर आजम आता है वो आता लंदन से है, जाता भी लंदन में।
हम्म।
आपकी सारी ब्यूरोक्रेसी लंदन टोरंटो, लंदन टोरंटो। आप पता, और हर एक इंसान को पता है हमारी कमजोरियां क्या है। दुख ये होता है कि हर एक को पता होने के बावजूद उसका हल नहीं निकाल पा रहे, उसका हल नहीं निकाल पा रहे। और 76 साल
इसलिए कि जिन्होंने हल निकाला है वो खुद भी उसी उसी लाइन में खड़े हुए हैं।
खुद ही बाहर।
शायद इस।
तो आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और आरज़ू काज़मी जी और साजिद तारड़ साहब का ये पूरा डिस्कशन और उनकी पॉजिटिव बातें आपको काफ़ी पसंद आई होंगी और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे आपने देखा इन दोनों ने बात की हमारे प्यारे देश भारत के बारे में और खासकर पाकिस्तानी क्रिकेटर इंजमाम को ट्रोल किया, जो ये कोशिश कर रहा था कि भारतीय क्रिकेटर अर्शदीप का मजाक उड़ाया जाए और उस पर बॉल टेम्परिंग का इल्जाम लगाया जाए। पर हमने देखा साजिद तारड़ साहब हमेशा ये कोशिश करते हैं कि भारत और pakistan के जो रिश्ते हैं वो ठीक हो पाए। और जैसे कि आपने देखा साजिद तारड़ साहब ने बात की और तारीफ की भारतीय लीडरशिप की, खासकर बात की प्रधानमंत्री मोदी और एस जयशंकर साहब के बारे में। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आएगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपसे लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहे। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।